दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि आखिर क्यों झूठे होते हैं मगरमच्छ और घड़ियाल के आंसू? कहावत के पीछे है दिलचस्प वजह। यूं तो हर प्राणी दुखी होने पर आंखों से आंसू छलकाता है, लेकिन मगरमच्छ और घड़ियाल के आंसू कुछ ज़्यादा मशहूर होते हैं। अगर घड़ियाली आंसू की कहावत है तो इसके पीछे की खास वजह भी जान लीजिए। हमने बचपन से तमाम ऐसे मुहावरे और कहावतें सुनी है जिन्हें हम इस्तेमाल भी धड़ल्ले से करते हैं, लेकिन इसके पीछे की असली वजह नहीं जानते। कुछ ऐसे ही कहावतों में शुमार है घड़ियाली आंसू बहाना। आखिर घड़ियाल और मगरमच्छ के आंसू में ऐसा क्या खास होता है जो उन्हीं के नाम झूठे आंसू के बहाने लिए जाते हैं? क्या वो हमेशा ही झूठे आंसू बहाते हैं या फिर वजह कुछ और है? किसी को झूठे आंसुओं से भ्रमित करने के लिए घड़ियाली आंसू का कहावत इस्तेमाल किया जाता है। यूं तो हर प्राणी दुखी होने पर आंखों से आंसू छलकाता है, लेकिन मगरमच्छ और घड़ियाल के आंसू कुछ ज़्यादा ही मशहूर हैं। वैज्ञानिकों ने इसे लेकर।